नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। दोस्तों, Uttarakhand history का आज ये लेक्चर सेवन है, जिसमें हम यहाँ पे गढ़वाल के परमार यानी Panwar vansh के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले के जो भी लेक्चर थे उसमें हम आपको चंद वंश के बारे में कंप्लीट करा चुके हैं, कार्तिकेयपुर से लेकर कत्यूरी राजवंश और उत्तराखंड का प्रागैतिहासिक काल आदि ऐतिहासिक काल कंप्लीट करा चुके हैं। तो जो लेक्चर सेवन है इसमें हम शुरुआत करेंगे गढ़वाल के Panwar vansh की। और साथ साथ दोस्तों आपको बता दें, अब तक के जितने भी लेक्चर हो चुके हैं उसके सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में यदि आपको चाहिए तो लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप सर्च कर सकते हैं Jardhari classes dot in website, वहाँ पे आपको हमारी E book मिल जाएगी। उसमें आपको Uttarakhand history के ये सारे नोट्स आपको वहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का लेक्चर। अब देखो, जो गढ़वाल का परमार वंश है या जिसको Panwar vansh में कहा जाता है, इसका संस्थापक किसे माना जाता है? कनकपाल को माना जाता है। अधिकांश जो इतिहासकार हैं जैसे विजयराम रतूड़ी हो गए, एटकिंसन, विलियम्स, इन सभी ने माना है कि कनकपाल ही Panwar vansh का वास्तविक संस्थापक है। जबकि जैसे मानवोदय काव्य हो गया, सभासार ग्रंथ हो गया, रामायण प्रदीप काव्य हो गया, इनमें विवरण मिलता है कि अजय पाल ने क्या की, Panwar vansh की स्थापना की। लेकिन अब देखो, कई इतिहासकारों ने ये यहाँ पे जानकारी हासिल की कि अजय पाल से पहले भी ऐसे कई शासक हो चुके थे Panwar vansh के, जिनके बारे में हमें उल्लेख मिलता है, जानकारी मिलती है। जैसे लसण देव है या जिसको लखन देव भी कहा जाता है, उसकी मुद्रा प्राप्त हुई है, वो अजय पाल से पहले का शासक था। तो इसलिए इस बात की यहाँ पे पुष्टि होती है कि अजय पाल से पहले किसी शासक ने गढ़वाल में Panwar vansh की नींव रख दी थी, और वो शासक कौन था दोस्तों? कनकपाल। यानी कनकपाल ने Panwar vansh की नींव रखी गढ़वाल में, इसीलिए कनकपाल को Panwar vansh का संस्थापक कहा जाता है। अब कनकपाल ने Panwar vansh की नींव कब रखी या स्थापना कब की? आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में। तिथि में ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि अलग-अलग इतिहासकारों के इसमें अलग-अलग मत रहते हैं, तो आपको तिथि में ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, जो इंपॉर्टेंट होगी वो आपको बता दी जाएगी। तो आठ सौ अट्ठासी ईस्वी के आसपास कनकपाल ने Panwar vansh की नींव रखी। अब इसने नींव कहाँ रखी थी? तो ये आया था चांदपुरगढ़। अब ये चांदपुरगढ़ था दोस्तों चमोली में। चांदपुरगढ़ कहाँ था? चमोली में। और यहाँ का शासक कौन था उस टाइम? भानु प्रताप। जो ये गढ़ था चमोली का चांदपुरगढ़, यहाँ का शासक था भानु प्रताप। भानु प्रताप ने क्या किया? भानु प्रताप ने अपनी पुत्री का विवाह करा दिया कनकपाल से, और कनकपाल ने यहाँ पे एक दूसरा किला बनाया, उस किले को कहा गया कोनपुरगढ़। और अभी भी चमोली में चांदपुरगढ़ से अधिक ऊंचाई पर एक किला देखने को मिलता है, जिसको सा-, वहाँ की जनता क्या कहती है, वहाँ के लोग कहते हैं कि ये क्या है, कोनपुरगढ़ है। और ये गढ़ किसने बनाया है? कनकपाल ने बनाया है। तो इससे इस बात की पुष्टि होती है कि कनकपाल ने जो Panwar vansh की नींव रखी वो कहाँ रखी? चमोली में। चमोली में स्थित है चांदपुरगढ़ और चमोली में ही स्थित है आपका कोनपुरगढ़, जो कि किसका गढ़ माना जाता है? कनकपाल का गढ़ माना जाता है। अब सवाल ये उठता है कि ये कनकपाल आया कहाँ से था? तो कनकपाल आया था गुर्जर प्रदेश से, जो आज का गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया। ये क्षेत्र उस समय गुर्जर प्रदेश कहलाता था। कनकपाल इस क्षेत्र से यहाँ पे तीर्थाटन पर आया था और जो चांदपुरगढ़ का शासक था भानु प्रताप, उसने अपने पुत्री का विवाह कनकपाल से कराया और इस प्रकार से गढ़वाल में चमोली से यहाँ पे Parmar vansh की नींव पड़ती है। चमोली में यहाँ पे Parmar vansh की स्थापना होती है, जिनकी प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? चांदपुरगढ़ थी और यहाँ पे कनकपाल ने कौनपुर गढ़ बनाया। तो इस हिसाब से यहाँ पे, इस प्रकार से यहाँ पे गढ़वाल में Parmar vansh की स्थापना होती है। अब आगे बढ़ेंगे हम और अब हम चर्चा करेंगे जो इसका चौबीसवां शासक था, क्योंकि इस बीच जो भी शासक हुए, प्रथम शासक तो कनकपाल था और इस बीच जितने भी शासक हुए उनके बारे में अधिक उल्लेख नहीं मिलता है। तो उल्लेख जिसके बारे में मिलता है हम उसी के बारे में यहाँ पे जानेंगे, क्योंकि जिनके बारे में उल्लेख ही हमें पता नहीं है उनके बारे में हम कहाँ से जानेंगे। लेकिन अगर आपको उन सभी राजाओं के नाम चाहिए जितने भी राजा हुए हैं Parmar vansh में, चांदपुरगढ़ से लेकर और सीधे टिहरी रियासत तक, अंतिम तक, मानवेंद्र शाह तक, तो जो इसका डिटेल्स वाला पीडीएफ आपको दिया जाएगा, लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आपको इसके डिटेल्स वाले नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो वहाँ पे आपको सभी राजाओं के नाम मिल जाएंगे जितने भी राजा हुए हैं Parmar vansh में। अब आगे हम बढ़ते हैं सोनपाल। सोनपाल जो कि Parmar vansh का चौबीसवां शासक था और इसका जो शासनकाल माना जाता है बारह सौ तैंतालीस से बारह सौ पचास तक माना जाता है। सोनपाल को सुवर्णपाल के नाम से भी जाना जाता है। कई बार अगर सोनपाल नहीं आता है ऑप्शन में, सुवर्णपाल भी आ सकता है, तो सोनपाल को ही सुवर्णपाल के नाम से भी जाना जाता है। सोनपाल के समय इंपॉर्टेंट घटना यह है कि खस राजाओं को इसने हराया था और खस राजा इसके अधीन यहाँ पे शासन कर रहे थे। एक और बात मैं आपको बताना यहाँ पे भूल गया, यहाँ पे देखो जब Parmar vansh की यहाँ पे नींव पड़ती है तो इसके आसपास यहाँ पे गढ़वाल में कौन सा वंश शासन कर रहा था? गढ़वाल और कुमाऊं में, उत्तराखंड में मतलब मुख्यतः कौन सा वंश शासन कर रहा था? कत्यूरी वंश शासन कर रहा था। कत्यूरी वंश यानी जो सबसे शक्तिशाली जो राजवंश उस समय था उत्तराखंड में, कत्यूरी राजवंश था। तो इसलिए कई इतिहासकार ये मानते हैं कि जब गढ़वाल में Parmar vansh की नींव पड़ी और कुमाऊं में चंद वंश की नींव पड़ी, तो शुरुआत में ये चंद वंश भी किसी न किसी राजा के अधीन था और Parmar vansh के जो ये राजा थे ये भी किसी न किसी के अधीन थे। तो अभी ये राजा क्या नहीं है, स्वतंत्र नहीं है, ये किसी न किसी राजा के क्या है, सामंत के रूप में अपना शासन चला रहे हैं। तो इतिहासकार ये मानते हैं कि जो Parmar vansh के जो ये शासक थे ये कत्यूरियों के क्या थे, सामंत थे, कत्यूरियों के अधीन ये शासन कर रहे थे। लेकिन बाद में जब ये और शक्तिशाली हो जाते हैं तो फिर ये कत्यूरियों को हराकर खुद ये स्वतंत्र शासक के रूप में शासन करने लग जाते हैं। अभी आपने देखा होगा अभी किसी भी शासक की यहाँ पे क्या है, मुद्राएं प्राप्त नहीं हो रही हैं, तो ये ध्यान रखने वाली बात है। तो सोनपाल जिसके समय यहाँ पे खस राजाओं को इसने हराया था और खस राजा इसके अधीन थे। अब विलियम्स के अनुसार ये माना जाता है कि इसने अपनी जो राजधानी थी वो भिलंग घाटी स्थानांतरित की। देखो जो Parmar vansh था उसकी राजधानी कहाँ थी? चांदपुरगढ़ थी। लेकिन सोनपाल ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित कर दी? बिलंग घाटी स्थानांतरित कर दी। अब इसके बाद ये होता है कि जो इसके जो पुत्र होते हैं, कुछ पुत्र इसके बिलंग घाटी में बस जाते हैं और कुछ की जो राजधानी रहती है वो चांदपुरगढ़ ही रहती है। तो चांदपुरगढ़ से भी एक वंश आगे बढ़ता है, बिलंग घाटी से भी एक वंश आगे बढ़ता है। लेकिन लास्ट में क्या होता है कि लास्ट में फिर वो अंत में कहाँ चले जाते हैं? चांदपुरगढ़ चले जाते हैं। तो कुल मिला के एग्जाम में इस प्रकार से बन सकता है क्वेश्चन कि बिलंग घाटी में अपनी राजधानी किसने स्थानांतरित की, तो वो की सोनपाल या जिसको सुवर्णपाल के नाम से भी जाना जाता है। और इसके पुत्रों ने राजधानी को दो भागों में बांटा, एक राज्य की राजधानी रही बिलंग घाटी और दूसरे राज्य की राजधानी कहाँ रही? चांदपुरगढ़, जहां से स्थापना हुई थी Parmar vansh की। अब जिन राजाओं ने अपनी राजधानी बिलंग घाटी रखी वो क्या कहलाए यहाँ पे? सोनवंशी कहलाए, क्योंकि सोनपाल ने अपनी राजधानी बिलंग घाटी स्थानांतरित की थी, तो इसलिए जिन राजाओं ने बिलंग घाटी अपनी राजधानी बनाई वो क्या कहे गए यहाँ पे? सोनवंशी कहलाए गए, क्योंकि बिलंग घाटी में राजधानी स्थानांतरित ये किसने की थी? सोनपाल ने की थी। तो सोनपाल के बारे में इतने तथ्य आपको यहाँ पे ज्ञात होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, और आगे जो शासक आता है अट्ठाईसवां शासक है लखनदेव। इसको लसणदेव के नाम से भी जाना जाता है और इसका जो शासनकाल माना जाता है दोस्तों 1310 से लेकर 1333 तक। अब देखो लखनदेव Parmar vansh का ये अट्ठाईसवां शासक था और लखनदेव की एक मुद्रा मिलती है जिसमें इसको लसनदेव कहा गया। अब इस मुद्रा से ये आपके दिमाग में होना चाहिए कि अभी तक जितने भी राजा हुए हैं, दो राजाओं का ही उल्लेख मिलता है, कनकपाल का और सोनपाल का। अन्य राजाओं का तो उल्लेख कहीं मिलता ही नहीं है। जिन दो राजाओं का उल्लेख मिलता है उनकी मुद्राएं प्राप्त नहीं होती है। लेकिन यहाँ पे जब लसनदेव की मुद्रा प्राप्त होती है तो इतिहासकार ये मानते हैं कि लसनदेव या लखनदेव ऐसा शासक रहा होगा Parmar vansh में जिसने सर्वप्रथम अपनी मुद्रा चलाई, और अपनी मुद्रा वही शासक चला सकता था जो क्या है, एक स्वतंत्र शासक है। तो अर्थात हम यह भी कह सकते हैं कि लखनदेव अपनी मुद्रा चलाने वाले ये प्रथम Parmar vansh शासक था, इसलिए इसे Parmar vansh का प्रथम स्वतंत्र शासक भी माना जाता है। तो Parmar vansh का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन है दोस्तों? ये था लखनदेव, जिसकी स्वयं की मुद्रा प्राप्त हुई। और इसकी राजधानी कहाँ थी? इसकी राजधानी भी थी बिलंग घाटी। अब हम लसणदेव के बाद बात करेंगे जगतपाल की, लेकिन इससे पहले एक और शासक हुआ, उनतीसवां शासक अनंतपाल। ये लसणदेव का उत्तराधिकारी था, उसके बाद ये शासक बना अनंतपाल द्वितीय, यानी ये उनतीसवां शासक था। और इसका एक शिलालेख प्राप्त होता है धारशिला गांव चमोली में 1335 में। ये आपको नोट करना है, 1335 में धारशिला गांव में किसका शिलालेख प्राप्त हुआ? अनंतपाल द्वितीय का, जो कि उनतीसवां शासक था, लसणदेव का ये उत्तराधिकारी था। और Parmar vansh वाले में अनंतपाल द्वितीय को भी सोनवंशी कहा गया है, अर्थात इसकी राजधानी भी कहाँ रही होगी? बिलंग घाटी रही होगी।
अब बात करते हैं जगतपाल की। तो जगतपाल Panwar vansh का ये चौंतीसवां शासक था और इसका एक ताम्रपत्र मिलता है देवप्रयाग में स्थित है आपका रघुनाथ मंदिर। रघुनाथ मंदिर कहाँ है? देवप्रयाग में स्थित है। वहां पे इसका एक ताम्रपत्र प्राप्त हुआ 1455 का, और इस ताम्रपत्र में इसने खुद को रजवार कहा है। रजवार का मतलब होता है दोस्तों, रजवार उस समय उस राजा को कहा जाता था जो स्वयं में क्या है, प्रभुत्व संपन्न राजा है। तो प्रभुत्व संपन्न राजा रहा होगा जगतपाल, इसलिए इसने देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर से जो इसका ताम्रपत्र 1455 का प्राप्त हुआ है, इसमें उसने अपने को क्या कहा था, रजवार कहा था। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ से यहाँ तक जो, जो राजा हुए इनके बारे में ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछे नहीं जाते हैं, सिंपल से क्वेश्चन बनते हैं और इनके बारे में ज़्यादा जानकारी भी उपलब्ध नहीं है। अजयपाल, यहाँ से जो भी राजा आएंगे दोस्तों आगे, उनके बारे में काफ़ी डिटेल्स में आपको यहाँ पे बताया जाएगा और इन राजाओं के बारे में ध्यान से आपको सुनना है, ध्यान से आपको पढ़ना है और हर चीज़ नोट करनी है, क्योंकि एग्जाम में आपने देखा होगा जो आयोग है वो कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है और काफ़ी डीप क्वेश्चन बन रहे हैं। तो हमारी कोशिश यही रहेगी कि आपको काफ़ी डिटेल्स में यहाँ पे बताया जाएगा और हर चीज़ जो कि एग्जाम के व्यू पॉइंट से इंपॉर्टेंट है वो आपको नोट कराई जाएगी। तो बात करेंगे अजयपाल। अजयपाल जो कि Panwar vansh का शक्तिशाली शासक उसको माना जाता है और इसका जो शासनकाल रहा है 1490 से लेकर 1519 तक। जो शासनकाल है, जो समय है, उसके बारे में आगे पीछे हो सकता है, क्योंकि अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग यहाँ पे मत दिया है। मतलब किसी ने शासनकाल के बारे में दो चार वर्ष पीछे कर लिए हैं, किसी ने आगे कर लिए हैं, तो शासनकाल किसी का सामान्यतः पूछा नहीं जाता है, तो उस पर आपने ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे वो कब हुए वो आपको नोट करने चाहिए। तो जो अजयपाल था दोस्तों, ये Panwar vansh का सैंतीसवां राजा था और आनंदपाल द्वितीय का ये पुत्र था। अजयपाल को दोस्तों Panwar vansh का सबसे शक्तिशाली शासक भी माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि उस समय गढ़वाल में हुआ, हुआ करते थे बावन गढ़ और इन बावन गढ़ों पर इनके गढ़पति शासन करते थे। अब अजयपाल ने क्या किया, इन सभी बावन गढ़ों को विजित किया और इन पर अपना एक छत्र शासन करने लग गया। इन बावन गढ़ों में एक इंपॉर्टेंट गढ़ था दोस्तों यहाँ पे उप्पूगढ़। ये इंपॉर्टेंट इसलिए आपको बता रहा हूँ, उप्पूगढ़। और इस उप्पूगढ़ का जो गढ़पति था वो कौन था? कप्पू चौहान। अब अजयपाल जाता है कप्पू चौहान के पास कि मेरी अधीनता स्वीकार कर ले, क्योंकि जो अन्य गढ़पति थे गढ़वाल के बावन गढ़ हुआ करते, इनके गढ़पतियों ने अधिकांशों ने अजयपाल की अधीनता स्वीकार कर ली थी और जिन्होंने अधीनता स्वीकार नहीं की उनको वहां पे अपनी जान से हाथ धोना पड़ा था। तो कप्पू चौहान ने भी स्पष्ट रूप से मना कर दिया था कि मैं अधीनता अजयपाल की स्वीकार नहीं करूंगा, भले ही मुझे मरना स्वीकार है।
तो कप्पू चौहान को मारा था अजयपाल ने और उसके उपगढ़ को भी अपने अपने राज्य में मिला लिया था। तो ऐसे ऐसे वीर बड़ हुए हैं गढ़वाल में, पूरे उत्तराखंड में हुए हैं कप्पू चौहान जैसे, जिन्होंने अपनी अधीन, जिन्होंने किसी की अधीनता स्वीकार नहीं की, भले ही उनको युद्ध में मरना स्वीकार था, इन्होंने किसी के सामने सर नहीं झुकाए हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मिलते हैं, चाहे वो गढ़वाल हो चाहे वो कुमाऊं हो। तो इस, इसलिए यहाँ पे अजयपाल को माना जाता है Parmar vansh का सबसे शक्तिशाली शासक। अजयपाल का जो समकालीन चंद शासक था दोस्तों, वो था कीर्तिचंद। शुरुआत में जब अजयपाल शासक बनता है तो अजयपाल का युद्ध होता है कीर्तिचंद के साथ, लेकिन कीर्तिचंद इसको हरा देता है, पराजित कर देता है। तो ऐसा चंद शासक जिसने अजयपाल को युद्ध में पराजित किया था वो था कीर्तिचंद। आगे बढ़ते हैं। अब देखो अजयपाल की जो राजधानी थी, प्रारंभ में इसकी राजधानी थी चांदपुरगढ़, लेकिन कुछ समय बाद ये चांदपुरगढ़ से अपनी राजधानी स्थानांतरित करता है और देवलगढ़ को अपनी राजधानी बनाता है। काफ़ी समय तक देवलगढ़ में ये राजधानी रखता है और फिर देवलगढ़ से ये अपनी राजधानी श्रीनगर गढ़वाल स्थानांतरित करता है। तो ऐसा पंवार शासक, ऐसा गढ़वाल का पंवार शासक जिसने अपनी राजधानी श्रीनगर गढ़वाल बनाई, वो था अजयपाल। और Parmar vansh के शासकों की राजधानी काफ़ी लंबे समय तक श्रीनगर गढ़वाल रही, प्रद्युम्न शाह के शासन तक, जब तक यहाँ पे गोरखा शासक आक्रमण नहीं करते हैं। तो श्रीनगर गढ़वाल में राजधानी बनाने वाला पहला शासक, प्रथम शासक अजयपाल। श्रीनगर गढ़वाल में अंतिम शासक जिसकी राजधानी श्रीनगर गढ़वाल थी वो था आपका प्रद्युम्न शाह। और उसके बाद जो सुदर्शन शाह आता है वो टिहरी रियासत में अपनी राजधानी बनाता है। वो तो खैर हम आगे चर्चा करेंगे अभी काफ़ी डिटेल्स में। तो अब देखो जो ये इसने राजधानी स्थानांतरित की ना, इसके बारे में इतिहासकार अलग अलग तिथि देते हैं, जो सन देते हैं। देवलगढ़ में ऐसा माना जाता है कि 1506 में की, जबकि श्रीनगर गढ़वाल में 1517 में इसने अपनी राजधानी स्थानांतरित की होगी। अब जो ये 1506 और 1517 है, इसके बारे में इतिहासकारों की अलग अलग राय हो सकती है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि अधिकांशतः इतिहासकारों ने इसे ही सही माना है। तो ये हो गया यहाँ पे अजयपाल की राजधानी स्थानांतरित, और उसके बाद इसने बावन गढ़ों को तो खैर इसने विजित किया था, ये मैंने आपको ऊपर बता दिया है। इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इसके शासनकाल में या अजयपाल ने धूली पाथा पैमाना शुरू किया था। ये धूली पाथा पैमाना क्या होता है? ये एक मापक होता है, अनाज मापने के लिए आज भी गढ़वाल में इसका प्रयोग किया जाता है। तो धूली पाथा पैमाना अजयपाल ने यह शुरू किया था और ये एक मापक या पैमाना होता है दोस्तों। आज भी जो ये पाथा, पाथा आपने सुना होगा गढ़वाल में तो कई जगह देखने को मिलता है अभी भी। गांव में अगर आ, क्या करते हैं कि एक परिवार दूसरे परिवार को यदि अनाज देगा तो वो उसको मापेगा नहीं, वो दो किलो तीन किलो इस प्रकार से नहीं मापता है, वो पाथे से मापता है अभी भी। कई जगह आपने देखा होगा गढ़वाल में भी पाथों का प्रयोग अभी भी होता है और जो वो पाथा होता है वो दो किलो के बराबर होता है।
दो के जी के बराबर। तो जिसको भी अनाज देना होता है अभी भी, तो वो इस हिसाब से देता है कि चार पाथे हमने आपको दे रखे हैं, छः पाथे हमने आपको दे रखे हैं, या कहीं अगर मंदिर में कोई पूजा हो रही है तो वहाँ पे भी पाथों के माध्यम से दिया जाता है। दो दो पाथे सबने दे दिए पूरे गांव वालों ने। तो अभी भी इस पाथे का प्रयोग किया जाता है गढ़वाल में दोस्तों। तो धूली पाथा पैमाना, ये जो पैमाने की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, ये किसने चलाई थी, ये प्रथा किसने चलाई थी, तो ये अजय पाल ने शुरू की थी। और एक पाथा लगभग दो केजी माप का होता है अभी भी। इस धुली पाथा का उल्लेख मिलता है देवलगढ़ शिलालेख में। देवलगढ़ शिलालेख में धुली पाथा को क्या कहा गया है दोस्तों? अजय पाल की धर्मपाथी कहा गया है। तो एग्जाम में बन सकता है कि धुली पाथा का उल्लेख कौन से शिलालेख में मिलता है? देवलगढ़ शिलालेख में। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं अजय पाल ने कौन कौन से प्रमुख मंदिरों का निर्माण कराया और कौन कौन से मंदिरों का इसने जीर्णोद्धार कराया था। दोस्तों आपको बता दें इसका डिटेल्स वाला पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आपको सर्च करना है Jardhari classes dot in, वहाँ पे Jardhari classes की ई बुक आपको मिल जाएगी जिसमें आपको Uttarakhand history के डिटेल्स नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं। तो और इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, वहाँ पे इसके नोट्स भी उसी ई बुक में मिल जाएंगे। तो देखो अजय पाल ने कौन कौन से मंदिरों का निर्माण कराया था, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि अजयपाल की प्रारंभिक राजधानी तो सभी पंवार वंशों की कहाँ थी? चांदपुरगढ़ थी। चांदपुरगढ़ से अजयपाल अपने राजधानी को ले जाता है देवलगढ़, और देवलगढ़ में ये अपनी कुलदेवी राजराजेश्वरी की स्थापना करता है। तो देवलगढ़ में राजराजेश्वरी की स्थापना किसने की? अजयपाल ने की। उसके बाद अजयपाल देवलगढ़ में ही भैरव मंदिर हो गया, सत्यनाथ मंदिर हो गया, गोरजा मंदिर और लक्ष्मी नारायण मंदिर का ये जीर्णोद्धार कराता है देवलगढ़ में। उसके बाद अजयपाल ने श्रीनगर में कालिका देवी मठ का निर्माण कराया। जब इसने श्रीनगर स्थानांतरित की राजधानी देवलगढ़ के बाद, तो श्रीनगर में फिर ये कालिका देवी मठ का इसने निर्माण कराया था अजयपाल ने। अब देखो अजयपाल को दी गई प्रमुख उपाधियां और नाम, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। तो गढ़वाल का अशोक किसे कहा जाता है? गढ़वाल का अशोक कहा जाता है दोस्तों अजयपाल को। क्यों कहा जाता है? क्यों अजयपाल की तुलना अशोक से की जाती है? जिस प्रकार से सम्राट अशोक ने अंत में क्या किया था, बौद्ध धर्म अपनाया था, उसी प्रकार से जो गढ़वाल का अजयपाल शासक था ये भी अपने अंत समय में गोरखनाथ पंथ अपनाता है। कौन सा पंथ अपनाता है दोस्तों? गोरखनाथ पंथ। तो जिस प्रकार से अशोक ने वहां पे बौद्ध धर्म अपनाया, अजयपाल ने यहाँ पे गोरखनाथ पंथ अपनाया, तो इसीलिए अजयपाल की तुलना होती है अशोक से और इसलिए इसको गढ़वाल का अशोक भी कहा जाता है। गोरखनाथ पर एक प्रसिद्ध इतिहासकार ब्रिग्स ने अपनी पुस्तक भी लिखी है और ब्रिग्स ने कहा है कि जो गोरक्ष पंथियों के दस सदस्य थे अजयपाल उनमें से एक था। तो अजयपाल ने अंत में कौन सा धर्म अपनाया था, कौन सा पंथ अपनाया था? गोरखनाथ पंथ अपनाया था। और सावरी ग्रंथ में अजयपाल को आदिनाथ भी कहा जाता है। साथ ही साथ कवि भरत एक प्रमुख कवि हुए हैं, उन्होंने अपनी पुस्तक मानोदय काव्य में, मानोदय काव्य दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, इसकी रचना किसने की है? कवि भरत ने इसको लिखा है। और मानोदय काव्य से गढ़वाल का जो Panwar vansh है उसके इतिहास के बारे में अनेक जानकारी मिलती है। तो इसी मानोदय काव्य में कवि भरत ने अजयपाल को क्या क्या कहा है? कृष्ण कहा है, कुबेर कहा है, इंद्र कहा है, युधिष्ठिर कहा है और भीम कहा है। तो एग्जाम में कई बार इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है कि कवि भरत ने किसकी तुलना कृष्ण से की या कुबेर से की या इंद्र से की या युधिष्ठिर से की या भीम से की, तो किसकी की? अजयपाल की तुलना की कवि भरत ने। साथ ही साथ अजयपाल के कुछ नाम है। गढ़वाल का नेपोलियन किसको कहा जाता है? अजयपाल को कहा जाता है। गढ़वाल का अशोक किसे कहा जाता है? तो वो भी अजयपाल को कहा जाता है। गढ़वाल का दुर्योधन ये भी किसको कहा जाता है? अजयपाल को कहा जाता है। और गढ़वाल का बिस्मार्क किसको कहा जाता है? तो ये भी दोस्तों अजयपाल को ही कहा जाता है। और गढ़वाल का अशोक किसको कहा जाता है? अजयपाल को कहा जाता है। तो ये सारे फैक्ट अजयपाल के बारे में आपको नोट करना है क्योंकि एग्जाम की व्यू पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। अब एक और प्रथा थी दोस्तों अजयपाल के शासनकाल की, जो फेमस प्रथा है सरोला ब्राह्मण प्रथा। धूली पाथा पैमाना आपको मैंने बता दिया है ऊपर। सरोला ब्राह्मण प्रथा क्या होती है? एक्चुअली क्या होता है कि उस समय जो अजयपाल के सैनिक थे, कुछ सैनिक उच्च जाति के थे, कुछ सैनिक निम्न जाति के हुआ करते थे। अब ऐसे में क्या होता है कि माना किसी अभियान में सेना चली गई और वहाँ पे खाने की बड़ी समस्या आ जाती थी, क्योंकि जो उच्च जाति के लोग थे वो चाहते थे कि जो निम्न जाति के लोग ये खाना बना रहे हैं ये हम खा नहीं सकते हैं। और कुल मिला के सेना में क्या है, एक संगठन संगठित नहीं हो पा रही थी सेना। तो फिर अजयपाल ने क्या किया, अजयपाल के दरबार में, अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, अजयपाल के दरबार में वह सेना में विभिन्न वर्णों या विभिन्न जाति के लोग थे, इनमें खान पान एवं भात ग्रहण करने में भेदभाव था। इस भेदभाव के कारण सैन्य अभियानों में शिथिलता देखने को मिलती थी। इस समस्या का समाधान हेतु अजयपाल ने सरोला ब्राह्मण प्रथा की शुरुआत की। सरोला ब्राह्मण प्रथा में उच्च जाति के ब्राह्मणों द्वारा भोजन बनाया जाता था। अब देखो जो ब्राह्मण होते हैं, आज भी ये प्रथा देखने को मिलती है दोस्तों। गढ़ गढ़वाल में जब शादी समारोह होता है गांव में, तो वहाँ पे ब्राह्मण खाना बनाते हैं। ब्राह्मण खाना इसलिए बनाते हैं क्योंकि वहाँ पे अगर कोई भी जाति का आ जाता है, किसी भी जाति का, तो ब्राह्मणों के हाथ द्वारा बनाया हुआ जो भात होता है, जो खाना होता है, भोजन होता है, उसको सभी ग्रहण कर लेते हैं, क्योंकि ब्राह्मण पूजनीय माना जाता है। इसीलिए वहाँ पे गढ़वाल में अभी भी अगर बाराती समारोह होता है, बारात होती है, शादी समारोह होता है, तो वहाँ पे चावल कौन बनाता है? ब्राह्मण बनाता है। और ये प्रथा किसने शुरू की थी? अजय पाल ने शुरू की थी, जिसको सरोला ब्राह्मण प्रथा कहा गया। और जो ब्राह्मण शादी समारोह में क्या बनाते हैं, भात बनाते हैं या चावल बनाते हैं या भोजन बनाते हैं, उनको सरोला ब्राह्मण भी कहा जाता है।
तो सरौला ब्राह्मण प्रथा में उच्च जाति के ब्राह्मणों द्वारा भोजन बनाया जाता और इनके द्वारा बनाए गए भोजन को स्वच्छ माना जाता था। और सभी दरबार में जो भी जितने भी वर्णों के लोग होते, चाहे वो निम्न जाति के थे चाहे वो उच्च जाति के थे, वो भोजन ग्रहण कर लेते थे। तो इस हिसाब से फिर जो सैन्य अभियान होते थे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो सरोला ब्राह्मण प्रथा, धूली पाथा पैमाना, ये किसके शासनकाल में शुरू किए गए या किस किसने शुरू किए? अजय पाल ने शुरू किए। अब देखो यह यहाँ पे गढ़वाल के बावन गढ़ जो कि उस समय हुआ करते थे और अजय पाल ने इनको विजित किया। तो बावन के बावन गढ़ यहाँ पे इनके नाम दिए गए हैं, ये आपको पीडीएफ में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अगर आप इनको देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, क्योंकि एक बार इनमें से एग्जाम में पूछा गया था कि बताइए कि निम्न में से कौन सा गढ़ गढ़वाल के बावन गढ़ों में नहीं है। इस प्रकार से एक बार एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है, तो एक बार आप इनको देखिए जरूर और आपको भी पता चल सकेगा कि जहां आप रहते हैं, अगर आप गढ़वाल के निवासी हैं तो आपका संबंध किस गढ़ से है। तो ये वो बावन गढ़ है, इनका पीडीएफ आपको डिटेल्स में मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आगे बढ़ते हैं सहजपाल। सहजपाल था दोस्तों Parmar vansh का बयालीसवां शासक और इसका शासनकाल जो माना जाता है पंद्रह सौ सैंतालीस से पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी तक माना जाता है। इसके शासनकाल के पांच अभिलेख मिले हैं देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर में और इसका जो प्रथम अभिलेख प्राप्त हुआ था वो पंद्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में प्राप्त हुआ था और जबकि जो इसका अंतिम अभिलेख था वो था पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी तक का और इसका शासनकाल जो रहा वो पंद्रह सौ सैंतालीस से पंद्रह सौ पिचहत्तर तक रहा। अब अगर हम इसके शासनकाल में इसका जो समकालीन था चंद शासक वो कौन था? कल्याण चंद और रुद्रचंद। इनके बारे में आप चंदवंश में काफ़ी डिटेल्स में पढ़ चुके हैं, विशेषकर रुद्रचंद के बारे में काफ़ी डिटेल्स में हमने आपको बताया था। तो जो इसका समकालीन था रुद्रचंद और कल्याण चंद। अब देखो रुद्रचंद का समकालीन कौन था? अकबर था। तो इस हिसाब से सहजपाल का समकालीन भी कौन रहा होगा? अकबर ही रहा होगा। और यहाँ से आप देख सकते हैं अकबर भी लगभग पंद्रह सौ पचपन ईस्वी के आसपास राजा बन जाता है और काफ़ी मतलब कुल मिला के यही शासनकाल है अकबर का भी। तो अकबर का जो सम्राट अकबर है उसका एक मनसबदार था हुसैन खान। हुसैन खान ने क्या किया था, सहजपाल के शासनकाल में जो शिवालिक क्षेत्र है, शिवालिक पहाड़ियाँ हैं, उन क्षेत्र पर कब्जा किया था, वहाँ पे लूटपाट की थी। अकबर का ये मनसबदार था हुसैन खान। सहजपाल के शासनकाल में इसने यहाँ पे लूटपाट की थी। सहजपाल को गढ़वाल राजवंशावली में क्या कहा गया है? वीर गुणज सुखद प्रजा कहा गया है। और मानोदय काव्य में इसको क्या कहा गया है दोस्तों? राजनीति चतुर तथा संग्राम में शत्रु को संताप देने वाला कहा गया है। तो एग्जाम में बन सकता है कि मानोदय काव्य में संग्राम में शत्रु को संताप देने वाला किसको कहा गया है? सहजपाल को कहा गया है। अब हम आगे बढ़ेंगे और आगे बात करते हैं बलभद्र शाह के बारे में। बलभद्र शाह जिसका शासनकाल रहा पंद्रह सौ पचहत्तर से लेकर पंद्रह सौ इक्यानवे तक।
ये था बलभद्र शाह जो था वो Panwar vansh का तैंतालीसवां शासक था। अब एक बात आपको समझनी होगी, इससे पहले कोई भी शासक ऐसा नहीं है जिसके आगे शाह लगा हुआ होगा। यहाँ पे बलभद्र शाह ऐसा पहला शासक था जिसने अपने आगे क्या लगाया, अपने नाम के आगे शाह लगाए, यानी शाह की उपाधि धारण करने वाला Panwar vansh का प्रथम शासक कौन था? बलभद्र शाह था। और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है कि शाह की उपाधि धारण करने वाला कौन सा Panwar vansh का शासक था प्रथम, तो वो था बलभद्र शाह। बलभद्र शाह को राम शाह भी कहा जाता है, बलराम शाह और बहादुर शाह भी इसी को कहा जाता है। और ये किसका समकालीन था? तो अकबर का ये समकालीन था। अब देखो यहाँ पे एक और ध्यान देने वाली बात यह है कि कई इतिहासकार मानते हैं कि जो बलभद्र शाह को शाह की उपाधि दी वो किसने दी? लोधी वंश ने दी, लोधी वंश के शासकों ने। लेकिन अगर हम इसके शासनकाल की बात करें तो इस समय भारत में लोधी वंश का शासन था ही नहीं, यहाँ पे मुगल वंश का शासन था, और जबकि इसका समकालीन कौन था? वो था अकबर। तो इस हिसाब से क्योंकि दिल्ली सल्तनत उस समय शक्तिशाली हुआ करती थी और जो भी अन्य राजा थे ऐसे वो कहीं ना कहीं इनके अधीन होते थे। तो अगर इसको शाह की उपाधि किसी दिल्ली सल्तनत के शासक ने दी होगी तो वो इसके शासनकाल के हिसाब से अकबर ने दी होगी। तो ये आपको दोस्तों यहाँ पे नोट करना है। लेकिन अगर एग्जाम में, क्योंकि किताबों में कई बार कई जगह लोधी वंश लिखा है और आयोग भी कई बार क्या करता है कि सीधे किताबों से उठा देता है, तो वैसे तो उस उन क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन लगता है, बाद में आयोग उस, उनको हटा देता है। लेकिन आपको दोनों पॉइंट यहाँ पे नोट करने हैं। कुछ इतिहासकारों के अनुसार लोधी वंश है जो कि बिल्कुल सरासर गलत है उस हिसाब से, क्योंकि शासनकाल के हिसाब से अगर हम इसका शासनकाल देखें, क्योंकि लोधी वंश के शासक इस समय शासन नहीं कर रहे हैं भारत में, तो इसका समकालीन कौन है? अकबर है। या तो अकबर ने इसको ये क्या दिया होगा, शाह की उपाधि इसको दी होगी बलभद्र शाह को। तो बल-, बलभद्र शाह जो कि तैंतालीसवां शासक था, शाह की उपाधि धारण करने वाला ये प्रथम शासक था। अब देखो कवि देवराज हुए, इन्होंने बलभद्र शाह की बहादुरता और युद्ध शैली के कारण इसको कौन सी उपाधि दी? भीमसेन समोबली। भीमसेन समोबली का मतलब होता है भीमसेन के समान बलि। तो कवि देवराज ने भीमसेन समोबली की उपाधि किसको दी? बलभद्र शाह को दी, उसकी वीरता और बहादुरता के कारण। अब देखते हैं कि इसने ऐसे कौन से युद्ध लड़े जिसलिए, जिसके लिए इसको क्या कहा गया, बहादुर कहा गया है, भीमसेन समोबली कहा गया है। तो इसका एक प्रमुख युद्ध हुआ बधानगढ़ युद्ध। बधानगढ़ युद्ध, बधानगढ़ युद्ध ये किस किस के बीच हुआ? बलभद्र शाह और इसका समकालीन जो चंद शासक था रुद्रचंद। रुद्रचंद के शासनकाल के बारे में जब आपको बताया था उस समय भी इस युद्ध का मैंने वर्णन कर रखा है वहां पे। तो बधानगढ़ युद्ध को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, ग्वालदम युद्ध, क्योंकि ये ग्वालदम के समीप हुआ था।
ग्वालदम युद्ध या बधानगढ़ युद्ध इसको आप कह सकते हैं। बलभद्र शाह और रुद्रचंद के बीच में ये हुआ था। इस युद्ध में जो बलभद्र शाह था उसकी मदद किसने की थी? कत्यूर वंशीय राजा सुखल देव ने। बलभद्र शाह की मदद की थी सुखल देव ने। ये सुखल देव कौन था? कत्यूरी शासक था। तो सुखलदेव और बलभद्र शाह जब साथ में आ गए तो इन्होंने क्या किया? रुद्रचंद को पराजित कर लिया। और रुद्रचंद का सेनापति था यहाँ पे एक, उसका नाम था पुरुष पंत। पुरुष पंत। तो रुद्रचंद का सेनापति पुरुष पंत इस युद्ध में मारा जाता है। किस युद्ध में मारा जाता है? बधानगढ़ युद्ध में, या जिसको ग्वालदम युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। तो इस युद्ध में बलभद्र शाह ने सुखलदेव की सहायता लेकर रुद्रचंद को पराजित किया था। तो ये बलभद्र शाह द्वारा लड़ा गया एक प्रमुख युद्ध था। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बात करेंगे मान शाह के बारे में। मान शाह जिसका शासनकाल पंद्रह सौ इक्यानवे से लेकर सोलह सौ ग्यारह तक रहा, और इसके शासनकाल से आप लगा सकते हैं कि इसमें मुगल वंश का शासक कौन था? अकबर था पहले, अकबर, और इसका समकालीन कौन था? जहांगीर भी रहा। अकबर का पुत्र उसके बाद राजा बन, बन जाता है। तो अकबर और जहांगीर इसके क्या थे? समकालीन थे। अगर हम चंद शासक की बात करें तो चंद शासक रुद्रचंद और लक्ष्मी चंद इसका समकालीन था। लक्ष्मी चंद के साथ मान शाह का आठ बार युद्ध भी होता है। चंद वंश के, जब चंद वंश के बारे में आपको बताया था लक्ष्मी चंद के बारे में, तो वहां पे इसके बारे में काफी डिटेल्स में बताया था। खैर यहाँ भी उसका उल्लेख करेंगे। तो देखो मान शाह जिसने स्वयं महाराज राज की उपाधि भी इसने धारण की थी और ये चवालीसवां शासक था। और चंद वंश में इसका समकालीन था रुद्रचंद और लक्ष्मीचंद, जबकि मुगल वंश में इसका समकालीन था अकबर और जहांगीर। बहुगुणा वंशावली में मानशाह को क्या कहा गया है? बद्री सावतारेण भी कहा गया है। किसमें कहा गया है मानशाह को? बद्री सावतारेण की उपाधि को किसमें दी गई है? बहुगुणा वंशावली में दी गई है। देखो यहाँ पे भी लिखा है बादशाह अकबर और जहांगीर इसके समकालीन थे। अब देखो इसका शासनकाल में एक इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है वो है भरत कवि। भरत कवि इसका क्या था? राजकवि। और भरत कवि ने मानोदय काव्य की रचना की है। मानोदय काव्य की जो रचना की गई है वो किस भाषा में की गई है? तो संस्कृत में की गई है। और मानोदय काव्य ऐसा काव्य है दोस्तों जिसके कारण पंवार वंश के इतिहास के बारे में बहुत सारे फैक्ट जानने को मिलते हैं, बहुत सारी जानकारी मिलती है मानोदय काव्य से। तो इस मानोदय काव्य की रचना किसने की? भरत कवि ने की। और ये भरत कवि किसका राजकवि था? तो मान शाह का राजकवि था। अब मुगल काल में एक अन्य कवि का उल्लेख मिलता है, ज्योतिक राय। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ज्योतिक राय, क्योंकि अकबर नामा में भी इसका उल्लेख मिलता है और जहांगीर नामा में भी ज्योतिक राय कवि का उल्लेख मिलता है। तो ऐसा माना जाता है कि मुगल शासनकाल में कुल मिला के मुगल राज दरबार में जो ज्योतिक राय कवि था वो वो कौन सा कवि था? वो यही भर, भरत कवि था। तो भरत कवि को मुगल दरबार में क्या कहा जाता था? ज्योतिक राय कवि कहा जाता था। और इससे इस बात की पुष्टि होती है कि जो मानशाह था उसके मुगलों से अच्छे संबंध थे। तो भरत कवि को मुगल दरबार में क्या कहा जाता था? ज्योतिक राय कवि कहा जाता था। और ज्योतिक राय का उल्लेख मिलता है अकबरनामा और जहांगीर नामा में। तो भरत कवि किसका राजकवि था? ये था मानशाह का राजकवि। और ब्रिटिश लेखक विलियम फिंच ने अपनी पुस्तक the early travel in India में मानशाह का विवरण इन्होंने किया है। ये ब्रिटिश लेखक थे विलियम फिंच। इस पुस्तक में मानशाह का विवरण देखने को मिलता है। अब जीतू बगड़वाल में, जीतू बगड़वाल के बारे में आपने सुना होगा। जीतू बगड़वाल की एक प्रसिद्ध लोकगाथा आपने सुनी होगी उत्तराखंड में, गढ़वाल में। तो जो जीतू बगड़वाल था, इसको भोट का थोकदार किसने नियुक्त किया? इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ। ये भी मानशाह के शासनकाल, मानशाह का समकालीन था जीतू बगड़वाल, और जीतू बगड़वाल को इसने भोट का थोकदार नियुक्त किया था। और श्रीनगर में मानपुर नगर किसने बसाया? तो वो भी बसाया था मानशाह ने। अब देखो मानशाह और कुमाऊं नरेश के बीच संघर्ष, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इसका, इसके समकालीन कौन थे? रुद्रचंद और लक्ष्मीचंद। तो इसका जो संघर्ष हुआ वो विशेषतः लक्ष्मीचंद के साथ इसका संघर्ष हुआ। लक्ष्मीचंद और मानशाह के बीच आठ बार युद्ध होता है, आठ युद्ध होते हैं, जिसमें सात युद्ध तो मानशाह जीत जाता है, सात युद्ध में मानशाह जीत हासिल करता है, लेकिन फिर भी लक्ष्मीचंद लगातार वो आक्रमण करता रहता है, एक के बाद एक, पराजय के बाद पराजय के बाद। अंत में जो आठवां युद्ध होता है उसमें लक्ष्मीचंद को विजय प्राप्त होती है। और इस आठवें युद्ध में गढ़वाल सेनापति था खतड़ सिंह, वो इस आठवें युद्ध में मारा जाता है। और इस खुशी में लक्ष्मीचंद जब कुमाऊं जाता है तो वहाँ पे वो खतड़वा त्योहार मनाता है। तो ऐसा भी माना जाता है कि जो कुमाऊं में खतड़वा त्योहार मनाया जाता है वो इसी कारण से मनाया जाता है क्योंकि लक्ष्मीचंद जो कि सात युद्ध हार चुका था और आठवां युद्ध वो जीता मानशाह से, और आठवें युद्ध में उसने मानशाह के सेनापति खतड़ सिंह को मारा था, इसलिए कुमाऊं में उस खुशी मतलब उस युद्ध की खुशी मनाने के लिए कौन सा त्योहार शुरू हुआ था? खतड़, खतड़वा त्योहार। तो खतड़वा त्योहार कुमाऊं में अभी भी मनाया जाता है और ऐसा माना जाता है कि इसी दिन से उस खतड़वा त्योहार की शुरुआत हुई थी। तो मानशाह का जो संघर्ष रहा वो किसके साथ रहा? लक्ष्मी चंद के साथ इसका संघर्ष हुआ आठ बार, आठ युद्ध लड़े गए, सात युद्ध मानशाह जीता था। अब आगे हम बात करेंगे श्याम शाह के बारे में। श्याम शाह के बारे में लगभग दोस्तों इतने से ही लगभग तीन या चार क्वेश्चन बन चुके हैं एग्जाम में। और एक अभी शायद वीडियो का एग्जाम हुआ था, उसमें ये पूछा गया था कि श्रीनगर में सामशाही बागान का बागानी, सामशाही बागानी का निर्माण किसने कराया और उसका सही आंसर था श्याम शाह। ये एग्जाम में जो वर्ष 2021 में एग्जाम हुआ उसमें से किसी एक एग्जाम में पूछा गया है। तो कई ऐसे यहाँ पे क्वेश्चन है जो श्याम शाह के बारे में पूछे गए हैं। श्याम शाह का शासनकाल था 1611 से लेकर 1631 तक और ये पैंतालीसवां शासक था Parmar vansh का। ये किसका पुत्र था? तो मान शाह का पुत्र था और इसका जो राजगुरु था वो था शंकर गुरु। शंकर गुरु किसका राजगुरु था? श्याम शाह का गुरु था। अब देखो मुगल बादशाह ये किसका समकालीन था, आप इसके शासनकाल से लगा सकते हैं। इसका जो समकालीन था वो था जहांगीर। और जहांगीर नामा में इस बात का उल्लेख मिलता है कि इसने जहांगीर से क्या की थी, भेंट की थी। और 1621 में जहांगीर ने इसको एक घोड़ा और एक हाथी उपहार स्वरूप भेंट किया था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में एक बार दो तीन साल पहले पूछा गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन यही बना था कि जहांगीर ने किस गढ़वाल शासक को एक घोड़ा और एक हाथी उपहार स्वरूप भेंट किया था? तो वो शासक कौन था दोस्तों? श्याम शाह, या इसको शाम शाह भी कहा जाता है। इसके शासनकाल से आप लगा सकते हैं कि ये जहांगीर का समकालीन था। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब देखो यहाँ पे इसने श्रीनगर में शामशाही बागान का निर्माण किया, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बन चुका है। और 1625 में श्याम शाह के शासनकाल में इसका चाचा कौन था? महिपत शाह। तो महिपत शाह ने क्या किया, 1625 में श्रीनगर में केशोराय मठ का निर्माण कराया। श्रीनगर में केशोराय मठ इंपॉर्टेंट मठ है, इसका निर्माण किसने कराया? महिपत शाह ने कराया। लेकिन किसके शासनकाल में कराया? श्याम शाह के शासनकाल में। तो यहाँ से दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है कि केशोराय मठ का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ। ऑप्शन आ सकता है श्याम शाह, महिपत शाह और दो अन्य देगा। तो कई स्टूडेंट महिपत शाह कर देंगे, लेकिन एक्चुअली किसके शासनकाल में हुआ? उस समय शासनकाल किसका है? 1625 में श्याम शाह का है। और बाद में 1631 में महिपत शाह भले ही शासक बन जाता है, लेकिन इसने जो केशोराय मठ का निर्माण कराया था महिपत शाह ने, वो श्याम शाह के शासनकाल में कराया। लेकिन निर्माण किसने कराया? महिपत शाह ने कराया। और ये महिपत शाह कौन था? श्याम शाह का ये चाचा था। श्याम शाह का एक और विवरण मिलता है, शिवनाथ जोशी को इसने सिलसारी ग्राम दान में दिया था। सिलसारी ग्राम की जो भूमि थी वो दान में दी थी शिवनाथ जोशी को, किसने? श्याम शाह ने। तो श्याम शाह के बारे में इंपॉर्टेंट इतने फैक्ट हैं और इन्हीं फैक्टों से कई बार एग्जाम में तीन या चार क्वेश्चन भी बन चुके हैं दोस्तों। तो आज हम यहाँ तक श्याम शाह तक हमने आज डिस्कस किया और कल से हम जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वहाँ पे हम महिपत शाह से शुरुआत करेंगे और फिर उसमें जितने भी राजा, अधिक से अधिक राजाओं के बारे में डिटेल्स जाने की कोशिश करेंगे, अधिक से अधिक राजाओं को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आज हमने काफ़ी डिटेल्स में काफ़ी राजाओं के बारे में, श्याम शाह हो गया, मान शाह, अजय पाल और सोनपाल से लेकर कुल मिला के किस प्रकार से Parmar vansh की यहाँ पे स्थापना होती है और जो भी अन्य फैक्ट है वो हमने यहाँ पे जाने हैं। एग्जाम के व्यू पॉइंट से काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है दोस्तों Parmar vansh, और उम्मीद करते हैं कि आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिल रहा होगा। और ये सीरीज़ आपको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार कमेंट करते रहते हैं कि सर इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए, तो लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप सर्च कर सकते हैं Jardhari classes dot in, आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी डिटेल्स में। उत्तराखंड की कंप्लीट हिस्ट्री की E book बन चुकी है, जिसका लिंक आपको दिया जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।